गोड इवनिंग माई लियर फ्रैंस जय हिंद जय वारत बंध्य मातरम यूट्यूब चनल के इंटर अगर्मी पर आप सब्सक्राइब करते हैं और आज हम जो टापिक लगना रहे हैं बहुत ही मोस्ट इंपोर्टन टापिक है और वह है आपकी स्ट्रक्चर अब दी आर्थ की प्रित्वी की बनावट की बात करते हैं तो जैसा अलब दाएट देर राथ ट्री लेर्स अब दी आर्थ सब्सक्राइब करते हैं तो अबर मुस्ट लेयर अप दी आर्थ इस कॉल्ड प्रित्वी की ऊपरी लेयर को क्या का जाता है क्रस्ट का जाता है जो सॉलिड है आपका तो कि करने अगर हम ठीकनेस की बात करते हैं तो यह मोंटेन की नीची अगर आर्थ की थिकनेस की बात करते हैं सबसे मुटाई कि अंदर है जितना की इसकी मुटाई कितना है आपका 17 किलो मीटर है और अगर हम की बात करते हैं तो ऑसे की अंदर सबसे अच्छी इन ये ओसेन के अंदर है मौंट्टेन पर क्या मौंटेंच की क्या है सबसे ज्यादा पूटाई है ऐर्थ की अब बात करते हैं आर्थ के क्रस्ट की तोडू पार्स में डिवाइड किया गया है जिसको अपर चैशे लका जाता है अपर चैश्यच को CL कहा जाता है प्लाइब से को यह क्या क्या घरल चीर को प्लाइब टर्वार और अपर उल्पर को घरल मॉबनियों सि्द्वर और और जरके वाइब सी नौँ पर जया सीम अपरी कि दूर पर अध़ है आपका मेंटल की बात करते हैं मेंटल की बात करते हैं तो मेंटल की अगर हम मुटाई की बात करते हैं तो मेंटल जो लेयर है वह आपका क्रस्ट के नीचे है वीलोधी क्रस्ट के नीचे वाले पाड़ को क्या रहेता है मेंटल कहा रहता है इसकी अगर ठीकनेस की बात करते ह मेंटल के एपर पार्ट को क्या कहा जाता है मेंटल की बास करते हैं तो यह सबसे σब्सक्राइब पाएज़ाते हैं और नहीं बात है मैresyum नुक्त पता है मैgrila वे Πर, बना हुआ है आड़ा है कि तीसरा है आपका कोर की बात करते हैं अगर की बात करते हैं तो इसके टेम्परेचर की बात करते हैं नीफे में होता है यहम In का मत्रहं होता है नीकल का मत्ला होता है आईर मिल कर बना हुआ है क्सकर्व mir agoraaker एक ये जैंक